जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज की हमारी क्लास नाइन्थ है HP police daily mix GK की। इस वीडियो में more than fifteen important question discuss करेंगे हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के लिए, जिसमें मिक्स क्वेश्चन रहेंगे जनरल साइंस के, एचपी जीके के और ऑल इंडिया जीके के। सो आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट है जो कि आपको दिलवाएगा हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी अपकमिंग स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगे special notes Vijaypath defence education की तरफ से, साथ में बुक्स दी जाएंगी और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ आपको यहाँ से प्रोवाइड की जाएगी। सो हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस के लिए आप बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, हिमालय को किस भगवान ने अपना स्वरूप माना है? Which god has considered the Himalayas as his form. तो किस भगवान ने हिमालय को अपना ही रूप माना है, अपना ही स्वरूप माना है? तो ये माना है श्री कृष्ण जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को कब ग श्रेणी का राज्य बनाया गया था? When was the Himachal Pradesh made as a C category state? Most important question है और मोस्टली ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए फोर या फाइव क्वेश्चन हिमाचल की ही मैं बात करूंगा कि कब ये हमारा एस्टेब्लिश हुआ था, कब इसको केंद्र शासित बनाया गया था, कब इसको सी कैटेगरी का बनाया गया था और कब जो है इसको विशाल राज्य बनाया गया। तो फोर या फाइव क्वेश्चन आपके लिए रहेंगे वहाँ से, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी के रहने वाले हैं। तो सी कैटेगरी बनाया गया था हिमाचल प्रदेश को नाइनटीन फिफ्टी वन में, और नाइनटीन फिफ्टी वन में ही जो है वो पहली बार इलेक्शन हुए थे। मोस्टली यहाँ पे थोड़ी सी कन्फ्यूज़न आती है कि अगर नाइनटीन फिफ्टी वन और नाइनटीन फिफ्टी टू ऑप्शन में दिया है, अगर हमारे इलेक्शन का अगर कोई क्वेश्चन आता है वहाँ पे ऑप्शन पे दिया है नाइनटीन फिफ्टी वन और नाइनटीन फिफ्टी टू, तो वहाँ पे आपको जो फर्स्ट चॉइस करनी है वो करनी है नाइनटीन फिफ्टी वन में। अगर बोथ ऑप्शन में दिया है तब तो नाइनटीन फिफ्टी वन और nineteen fifty two both are accurate, लेकिन अगर ऑप्शन सिंगल की फॉर्म में दिए हैं तो फर्स्ट प्रेफरेंस आपको करनी है नाइनटीन फिफ्टी वन के लिए। नेक्स्ट वन है, हिमालय को देव आत्मा की संज्ञा किसने दी थी? Who gave the name of god soul to the Himalaya. तो हिमालय को देव आत्मा की संज्ञा संज्ञा दी गई थी महाकवि कालिदास जी के द्वारा। नेक्स्ट वन है, दमदमा महल किसके द्वारा बनाया गया है? दमदमा महल या फिर उसको पैलेस बोलते हैं, जो किसके द्वारा बिल्ड किया गया था, एक बनाया गया था सूरज सेन के द्वारा, सूरज सेन के द्वारा।
तो ये हमारा जो दमदमा महल है ये है हमारा डिस्ट्रिक्ट मंडी में। नेक्स्ट वन है, हिमाचल क्षेत्र पर सबसे पहले आक्रमण करने वाली विदेशी जाति कौन सी थी? तो फर्स्ट हमारी ऐसी कौन सी कास्ट थी विदेशी जिसने कि पहली बार हिमाचल के ऊपर आक्रमण किया था? तो वो थी हमारी आर्य। आर्यों ने जो है वो हिमाचल पर सबसे पहले आक्रमण किया था, जो कि पहली विदेशी जाति थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सबसे प्राचीन निवासी कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी बार H P S S C, H P P S C और जितने भी हिमाचल के एग्ज़ाम हैं उनमें मोस्टली ये क्वेश्चन पूछा गया। तो सबसे पुरानी या फिर सबसे प्राचीन निवासी की बात करें तो वो थे हमारे कोल। नेक्स्ट वन है, किसने नगरकोट के किले में मस्जिद का निर्माण करवाया था? Who build the mosque in the fort of Nagarkot? तो मस्जिद का निर्माण जो है ये करवाया था जहांगीर के द्वारा। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश में प्रथम लोकप्रिय सरकार विधानसभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? In which year first popular government assembly establish in the Himachal Pradesh? तो पहली बार जो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में इलेक्शन हुए थे और 24 मार्च उन्नीस सौ बावन को पहली बार सरकार बनाई गई थी, जिसमें डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हिमाचल के पहले मुख्यमंत्री चुने गए थे। और आपको यहाँ से एक और बात ध्यान रखनी है कि जो प्रथम हमारी सरकार थी उसमें विधानसभा के टोटल 36 मेंबर थे। और अगर वर्तमान की बात करूं तो वर्तमान में है हमारे विधानसभा के मतलब जो टोटल एमएलए हैं वो है हमारे 68। उसके बाद लोकसभा की बात करूं हिमाचल में तो चार लोकसभा की सीटें हैं और तीन हैं हमारी राज्यसभा की सीटें। नेक्स्ट वन है, 25 अगस्त 1931 को इरविन गांधी समझौता पर कहाँ पर हस्ताक्षर किए गए थे? दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? ये हुआ था 25 अगस्त 1931 को। और हुआ कहाँ था? तो ये हुआ था शिमला में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा। नेक्स्ट वन है, प्रदेश में भाई दो न पाई दो किस राष्ट्रीय आंदोलन की शाखा थी? मतलब भाई दो न पाई दो ये किस नेशनल मूवमेंट की एक ब्रांच थी जो कि हमारे हिमाचल वर्ष में ये सॉरी हिमाचल प्रदेश में ये चला था। तो ये थी सविनय अवज्ञा आंदोलन की एक ब्रांच थी, उसकी एक शाखा थी। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, हिमाचल प्रदेश में काला जीरा कहाँ पर पैदा किया जाता है? तो काला जीरा जो है हिमाचल प्रदेश में ये मोस्टली होता है किन्नौर में, और किन्नौर की सांगला घाटी में ये जो है वो इसकी प्रो, इसकी प्रोडक्शन की जाती है। अगर किन्नौर आपके ऑप्शन में नहीं है तो फिर आप लाहौल स्पीति भी इसमें आंसर लिख सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा होता है ये किन्नौर के सांगला घाटी में और उसके बाद ये होता है हमारे लाहौल स्पीति में।
यहाँ से आपको कमेंट बॉक्स में एक और बात यहाँ पे आपको बतानी है कि जो हमारा काला जीरा है उसको जो हिमाचल में काफ़ी हद तक प्रोडक्शन होती है उसको जी आई टैग जो है वो दिया गया है। तो किस वर्ष इसको जो है वो जी आई टैग जो है वो काला जीरा के लिए दिया गया है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो होगी। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट है, सो जल्दी से जल्दी आप अपना बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।